पच्चीस फरवरी को योगी आदित्यनाथ ने विधानसभा के अंदर एक शपथ ली थी। ये शपथ थी उमेश पाल की हत्या में शामिल अपराधियों को मिट्टी में मिलाने की। आज एक महीने बाद योगी आदित्यनाथ ने अपनी वो शपथ पूरी कर दी।
माफिया डॉन atiq ahmed को आज कोर्ट से उम्र कैद की सजा मिली। सजा सजा मिलने से पहले अतीक अपने भाई का कंधा पकड़कर कोर्ट रूम में रो रहा था। अतीक की आंखों से गुनाहों के आंसू निकल रहे थे जो उसने बीते तिरालीस सालों में किए हैं।
अतीक को लगता था कि प्रयागराज में उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, वो कानून के साथ खेलता रहेगा, लेकिन योगी आदित्यनाथ ने अतीक का भ्रम और घमंड दोनों तोड़ दिया।
योगी ने एक और माफिया का बाहुबल मिट्टी में मिला दिया है। मुख्तार अंसारी को भी अब उसके गुनाहों की सजा मिलनी शुरू हो गई है। अब तक उसे दो मामलों में सजा मिल चुकी है।
जी हां, जब योगी आदित्यनाथ पहली बार प्रदेश के मुख्यमंत्री बने थे, यानी उत्तर प्रदेश के जब वो मुख्यमंत्री बने, तो उन्होंने सबसे पहले शपथ यूपी से माफिया राज खत्म करने के लिए थी। कहा जा सकता है कि आज योगी की पहली शपथ पूरी हो गई है।
योगी की पहली शपथ पूरी। चाहे गुनाह कितना भी पुराना क्यों ना हो, उसका हिसाब एक ना एक दिन जरूर होता है। तिरालीस सालों के आपराधिक इतिहास वाले माफिया डॉन atiq ahmed को पहली बार उसके अपराध की सजा मिली। पहली बार अतीक को समझ आया होगा कि कानून और प्रशासन जब अपनी पर आ जाए तो कोई बाहुबल काम नहीं आता। atiq ahmed को सत्रह साल पुराने उमेश पाल अपहरण केस में प्रयागराज की एमपी एमएलए कोर्ट ने उम्र कैद की सजा सुनाई। अतीक के साथ उसके दो और साथियों खान शौलत हनीफ और दिनेश पासी को भी उम्र कैद की सजा सुनाई गई है। आजीवन कारावास के साथ साथ तीनों दोषियों पर पांच पांच हजार का जुर्माना भी लगाया गया है। साथ ही अतीक और उसके दोनों साथियों को एक एक लाख रुपए उमेश पाल के परिवार को मुआवजा देने का आदेश भी दिया गया है। जिस उमेश पाल के अपहरण के मामले में कोर्ट ने अतीक को सजा सुनाई है, आज वो उमेश पाल इस फैसले को सुनने के लिए दुनिया में मौजूद नहीं, क्योंकि पिछले महीने ही उमेश पाल की प्रयागराज में सरेआम बेरहमी से हत्या कर दी गई थी।
उमेश पाल को गंवा चुकी मां अतीक को उम्र कैद की सजा मिलने पर खुशी से रोने लगी। उस मां की आंखों से आंसू थम ही नहीं रहे थे। आखिर सत्रह साल बाद कोर्ट से इंसाफ जो मिला है, लेकिन मां के लिए यह इंसाफ अभी भी अधूरा है।
तो अब मेरा यही निवेदन है कि अपहरण केस में इसको आजीवन कारावास हुआ है, लेकिन बाद में मेरे बेटे का मर्डर हुआ। मेरा बेटा कलम की लड़ाई लड़ता था, बम गोली की नहीं लड़ता था, इसलिए कलम की लड़ाई को इसने उल्लंघन करके काले कोट खाकी वर्दी की इसने बेइज्जती कर दी। इसलिए मेरा यही निवेदन है, जो भी अदालत फैसला दे, मैं मुझे मुख्यमंत्री जी के ऊपर विश्वास है कि मेरे बेटे का मर्डर का इनको फांसी की सजा सुनाए, इनको अब फांसी दिया जाए।
उमेश पाल की मां योगी सरकार और कानून से यही मांग कर रही है कि उसके बेटे की हत्या करने वालों को अब फांसी के फंदे तक पहुंचा दिया जाए।
बेटी का अपहरण में लड़ रहा था शेर की तरह।
अपने पति को गंवाने वाली जया पाल भी मानती हैं कि अतीक के लिए उम्र कैद की सजा कम है।
मैं अब जो है माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन करूंगी, क्योंकि वो मेरे पिता समान है, मैं अकेले हूँ, मेरे साथ कोई लड़ने वाला नहीं है। मैं उन्हीं से याचना करूंगी कि उस आदमी को, उसके पूरे परिवार को, चाहे अतीक हो, चाहे अशरफ हो, चाहे उसका लड़का हो, चाहे कोई भी हो, जब तक उनको खत्म नहीं किया जाएगा तब तक ये आतंक चलता रहेगा।
उमेश पाल की हत्या में भी atiq ahmed के शामिल होने का आरोप है। पुलिस को शक है कि उमेश की हत्या की साजिश अतीक के इशारे पर ही रची गई। जो अतीक अपने बाहुबल के दम पर दूसरों को रुलाता था, वो पहली बार अदालत में अपने गुनाहों पर रोया। atiq ahmed अपने भाई अशरफ के कंधे पर सिर रखकर रोया। अतीक के आंसू उसके कर्मों के आंसू है। उमेश पाल अपहरण केस में अतीक का भाई अशरफ भी आरोपी बनाया गया था, लेकिन उसे कोर्ट ने इस केस में बरी कर दिया था। उसके साथ चार और आरोपी भी बरी कर दिए गए।
उत्तर प्रदेश की जनता को ये विश्वास दिलाया है कि अपराध और अपराधियों के प्रति उसकी जीरो टॉलरेंस की नीति है।
atiq ahmed को उम्र कैद की सजा मिली, लेकिन उसका भाई अशरफ बरी हो गया। इसके बाद राजू पाल की पत्नी पूर्व विधायक पूजा पाल ने अशरफ को बरी किए जाने पर अनहोनी की आशंका जताई है।
आ, उनके इतने बाहर लोग हैं, उतने शूटर्स हैं, तो न्यायहित के लिए सही नहीं है, क्योंकि बाहर जो इनके शूटर्स हैं उनका मनोबल बढ़े रहेगा, क्योंकि ये है उनके दिमाग में, क्योंकि जो क्रिमिनल माइंड का आदमी होता है उनके दिमाग में रहेगा चलो बड़े भाई को सजा मिली मगर छोटा भाई तो अभी है। अशरफ तो एकदम खतरनाक व्यक्ति है।
तिरालीस साल तक अतीक प्रयागराज और फूलपुर में अपराध पर अपराध करता रहा। हत्या, अपहरण, लूट और जमीन पर कब्जे जैसे संगीन अपराधों का शतक अतीक ने पूरा कर लिया था।
लेकिन तिरालीस साल तक वो बाहुबल के दम पर सजा से बचता रहा। अब तिरालीस साल बाद जाकर उसे किसी केस में सजा मिली है। सवाल उठ रहे हैं कि एक केस में सजा मिली है, बाकी के दर्जनों केस में सजा कब मिलेगी? योगी आदित्यनाथ के शासनकाल में atiq ahmed के बाहुबल को ध्वस्त करने के लिए बुलडोजर भी खूब गरजे। बीते दो साल में atiq ahmed, उसके परिवार और करीबियों की हजारों करोड़ों की संपत्ति पर बुलडोजर चल चुका है। योगी के शासन में बाहुबली और उसके परिवार का हश्र क्या होता है, जरा इस ग्राफिक से समझिए। atiq ahmed को उम्र कैद की सजा मिल चुकी है और वो जेल में है। atiq ahmed की पत्नी शाइस्ता परवीन फरार है। अशरफ यानी अतीक का भाई जेल में है। उमर अतीक का बेटा अभी हिरासत में है। अतीक का एक और बेटा अली पुलिस की हिरासत में है, जबकि उमेश पाल मर्डर का आरोपी atiq ahmed का बेटा असद फरार चल रहा है। सिर्फ अतीक ही नहीं, पूर्वांचल के एक और माफिया को उसके कर्मों की सजा योगी के शासनकाल में मिली है। मुख्तार अंसारी कभी पूर्वांचल में खौफ का पर्याय था, लेकिन आज वो जेल में सजा काट रहा है। बीते चालीस साल में मुख्तार पर हत्या, अपहरण और जमीन पर कब्जे जैसे साठ से ज्यादा संगीन आरोप लगे। मुख्तार भी अपराध पर अपराध करता गया, लेकिन सजा से बचता रहा। पर योगी के शासनकाल में न्याय के कटघरे में उसे भी खड़ा होना पड़ा और चालीस साल से ज्यादा लंबी क्राइम हिस्ट्री में पहली बार उसे भी सजा मिली। पिछले साल सितंबर में उसे उन्नीस साल पुराने केस में अदालत ने सात साल की सजा सुनाई। इसके बाद दिसंबर में मुख्तार अंसारी को गैंगस्टर एक्ट के केस में दस साल की सजा मिली। अब मुख्तार के परिवार का हश्र भी देख लीजिए। मुख्तार अंसारी दो मामलों में सजायाफ्ता है और जेल में बंद है। मुख्तार अंसारी की पत्नी अफशा अंसारी फरार है। मुख्तार अंसारी का बेटा अब्बास अंसारी जेल में बंद है, जबकि बहू निखत अंसारी भी जेल में बंद है।
दो हज़ार सत्रह में जब से उत्तर प्रदेश में योगी सरकार आई है, तब से पूर्वांचल के दो बड़े माफियाओं को सजा मिल चुकी है, माफिया मुख्तार अंसारी और अब atiq ahmed. लगातार इनके मामलों में पैरवी कराई गई और नतीजा ये हुआ कि जो गवाह गवाही देने से डरते थे उन्होंने जाकर गवाही दी और एक अच्छी पैरोकारी की वजह से उत्तर प्रदेश के दो पूर्वांचल के माफियाओं के खिलाफ गवाही होते ही उनको सजा हुई है और ये केवल संभव हो सका उत्तर प्रदेश की योगी सरकार में।
उत्तर प्रदेश में माफिया डॉन इस गुरूर में रहते थे कि वो कोई भी अपराध कर लें, सत्ता और कानून उनका बाल भी बांका नहीं कर सकता। इससे पहले माफिया जेल में रहते हुए भी संगठित अपराध को अंजाम देते रहते थे, लेकिन योगी सरकार ने यह साबित कर दिया है कि उत्तर प्रदेश में माफिया राज नहीं, सिर्फ कानून का राज चलेगा। विशाल रघुवंशी और मौलिक धामेचा के साथ मोहम्मद गुफरान, जी मीडिया, प्रयागराज।
Zee News.